पहले सीखा हमने पेस्ट, फिर सीखा पेस्ट स्पेशल और बहुत अच्छे से उसका ऑपरेशन हमने किया था। बट आज बात करेंगे Goto Special की। कंट्रोल जी से आपका स्वागत करता हूं आज के वीडियो में और एक एक करके आज कंट्रोल जी को एक्सप्लोर करते हैं, एक एक ऑप्शन को सीखते हैं और उसमें से जो काम का हमें मिलता है उसको आगे के लिए अपने पास रखते हैं। आगे चलते हैं वीडियो में और कंट्रोल जी के यूजेज को और उसके ब्यूटी को समझते हैं। साथ के साथ आप लोगों से एक और गुजारिश है, अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज उसको सब्सक्राइब कीजिए। थोड़ा सा मोटिवेशन तो मुझे भी चाहिए। सब्सक्राइब कीजिए, आपको मैं यकीन दिलाता हूं इस सब्सक्रिप्शन के साथ कुछ न कुछ नया और बेहतरीन सिखाने की कोशिश करूंगा हमेशा के लिए। आज आप लोगों का स्वागत करता हूं Goto Special से। कंट्रोल जी की बात करेंगे आज हम लोग और एक एक उसके ऑप्शन को सीखेंगे। तो अगर मैं कंट्रोल जी अभी प्रेस करता हूं तो वैसे अगर मैं जिस भी सेल का रेफरेंस या जिस भी सीट का यहां रेफरेंस रखता हूं सीधे गो टू वहां पे लेके चला जाएगा। ठीक है, ये तो हो गया गो टू की बात। हम गो टू की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं Goto Special. तो स्पेशल के अंदर चल लेते हैं। आज हमें सीखना है ये Goto Special में जितने भी ऑप्शन ये रेडियो बटन लगे हुए हैं एक एक करके सबको देखेंगे और सबका यूज सीखेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कमेंट से, लेकिन उससे पहले बता देता हूं कि आप या तो उसका शॉर्टकट होता है Goto Special का कंट्रोल जी प्रेस कर सकते हैं, या दूसरा ऑप्शन आप यहां पे जो क्विक एक्सेस टूल बार होता है वहां पे भी आप उस Goto Special ऑप्शन को ऐड करके रख सकते हैं। कैसे? फाइल में चले जाएंगे, ऑप्शंस में चले जाइए यहां से और यहां पे चले जाएं quick access tool bar, all command, यहां पे मिल जाएगा आपको, ये रहा, यहां से मिल जाएगा। आप इसको क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। ओके बटन पे प्रेस करके देखिए तो आपको यहां भी मिल गया Goto Special, देख लीजिए ये रहा Goto Special, सीधे वहां पे चला जाएगा। लेकिन क्यों उतना मेहनत करना, कंट्रोल जी के थ्रू भी स्पेशल पे क्लिक करिए तभी चले जाएंगे। ठीक है, तो आप यहां से भी जा सकते हैं Goto Special में, कंट्रोल जी प्रेस करके स्पेशल के थ्रू जा सकते हैं, या आप होम टैब के अंदर फाइंड एंड सेलेक्ट, इसमें भी है Goto Special, यहां से भी जा सकते हैं। ठीक है, अब यहां पे देखिए कंट्रोल जी मैंने प्रेस किया, स्पेशल में गया और यहां पे जाएं, सबसे पहले मैं क्लिक कर रहा हूं कमेंट, ओके करके देखिए इसने किसको सेलेक्ट कर लिया, जहां जहां कमेंट होगा वहां वहां इसने सारे कमेंट को एक साथ सेलेक्ट कर लिया। और मैं चाहता हूं कि उसको हाईलाइट करना तो कमेंट को मैं हाईलाइट कर सकता हूं। मैं चाहता हूं कमेंट डिलीट कर देना तो यहीं से राइट क्लिक करिए और यहां से अगर मैं डिलीट कमेंट करूं तो ये एक नहीं, ये सारे कमेंट डिलीट कर देगा एक साथ पूरे वर्कशीट से। अब बात कांस्टेंट की, तो हम जाएंगे Goto Special और अब आप इसको सेलेक्ट कीजिए। इसमें वो वैल्यू सिर्फ सेलेक्ट करेगा जो वैल्यू आपने उस सेल के अंदर डायरेक्टली इंसर्ट कर रखा है, जिसके अंदर फॉर्मूला फंक्शन वगैरह कुछ भी नहीं लगा हुआ है, कांस्टेंट वैल्यू। आप ओके करके देखिए, सिर्फ वो वैल्यू सेलेक्ट कर रखा है जो कांस्टेंट वैल्यू है, जैसे स्टेप से वैल्यू ये, ये इसमें कोई भी फॉर्मूला फंक्शन पहले से अप्लाई नहीं किया हुआ है, ये था कांस्टेंट। उसके बाद अब बात करते हैं फॉर्मूलाज, इस पे क्लिक कीजिए और एक एक करके देखिए। अगर मैंने फॉर्मूलाज और यहां से चेक कर दिया सिर्फ नंबर, तो ओके करके देखना एक बार, ये देखिए कौन से सेल को इसने हाईलाइट किया, वो सेल हाईलाइट किया जिस वैल्यू के ऊपर फॉर्मूला लगा हुआ है। इस सेल में ये जो नंबर है, ये नंबर वाला जो सेल है, इस नंबर वाले सेल में क्या लगा हुआ है, फॉर्मूला लगा हुआ है। आप ऊपर क्लिक करके देखिए, लगा हुआ है ना यहाँ सम, यहाँ परसेंटेज कर रखा है ना आपने, डिवाइड कर रखा है ना, तो ये वो सेल है जिस वैल्यू वाले सेल के ऊपर फॉर्मूला लगा हुआ है। तो आपने किसको सेलेक्ट किया, नंबर बेस्ड फॉर्मूला को सेलेक्ट किया है। उसी तरीके से अगर मैं ये नंबर को हटा दूं और यहां से ले लूं टेक्स्ट, ठीक है, ओके करके अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा वो सेल हाईलाइट करेगा जिस टेक्स्ट के अंदर फॉर्मूला लगा हुआ है। देख लीजिए, एक ये रहा, ये रहा और ये रहा। यहां पे मैंने टेक्स्ट के लिए फॉर्मूला लगाया हुआ है, वहां पे मैंने नंबर के लिए फॉर्मूला लगाया हुआ था, ये टेक्स्ट के लिए लगा रखा है ना मैंने, देखिए अपर लोअर, तो ये टेक्स्ट डेटा के लिए आपने फॉर्मूला लगा रखा है, तो ये टेक्स्ट को हाईलाइट करेगा। उसके बाद लॉजिकल, तो जहां जहां इसको सीट में लॉजिकल फॉर्मूला मिलेगा सिर्फ ये उसको हाईलाइट करना चाहिए। ये देखिए इस वाले को हाईलाइट किया, क्यों? क्योंकि मैंने यहां लॉजिकल एंड और कुछ पास कर रखा होगा, देख लीजिए क्या पास कर रखा है, एंड, ये लॉजिकल है, इसलिए सिर्फ लॉजिकल फॉर्मूला जहां था उसको हाईलाइट किया। मतलब जहां टेक्स्ट के लिए फॉर्मूला था, जहां नंबर के लिए फॉर्मूला था, जहां लॉजिकल के लिए फॉर्मूला था, कहीं एरर मिल जाए, जैसे कि मान के चलते इस सेल में कहीं एरर होता नहीं है तो हम डाल देते हैं, जैसे कि हम एरर पास कर देते हैं, ठीक है, इस टाइप से एरर आपने पास कर दिया, मान के चलते इस सेल में एरर कहीं पास कर दिया और इस सेल में कहीं से एरर हो, सिर्फ मैं एरर को हाईलाइट करना चाहता हूं। क्या करेंगे, Goto Special में जाएंगे और यहां से फॉर्मूला और चले जाइए एरर्स। ये देखिए वो फॉर्मूला जिसमें एरर है, देख लीजिए। तो ये क्या था, फॉर्मूला, उसमें नंबर, टेक्स्ट, लॉजिकल और एरर्स। अब बात ब्लैंक सिलेक्शन की, तो यहां पे जाइए और मैंने प्रेस किया ब्लैंक्स, इसका बेनिफिट ये रहा ब्लैंक्स, ओके प्रेस करके देखिए तो क्या हो गया, वो सेल हाईलाइट हुआ है जो ब्लैंक है। अब इसमें मैं कुछ कलर फिल करना चाहूं, कलर फिल कर सकता हूं, है ना, या ठीक है, या इन रो को मैं रखना ही नहीं चाहूं, कंट्रोल माइनस प्रेस कर सकता हूं और शिफ्ट सेल अप, ये रहा डेटा, देख लीजिए ब्लैंक सेल आपका वहां से गायब। क्लियर है? इस तरीके से इस ब्लैंक का यूज करेंगे। और एक ब्लैंक का यूज बताता हूं, इंडिया लिख दिया और यहां पे ऑस्ट्रेलिया लिख दिया, यहां लिख दिया कनाडा, और मैं चाहता हूं यहां से यहां तक इंडिया, यहां से यहां तक ऑस्ट्रेलिया और कनाडा, उसके नीचे डेटा पॉपुलेट हो जाए। तो ऐसे सिचुएशन में देखिए क्या करेंगे, इतने दूर के एरिया को क्या किया आपने सेलेक्ट, और फिर से चले जाइए Goto Special में और यहां से सेलेक्ट कीजिए ब्लैंक्स, ओके बटन पे प्रेस कीजिए। अब क्या सिलेक्शन है, सिर्फ ब्लैंक सेलेक्ट हो रखा है, इक्वल टू प्रेस कीजिए, ये ऊपर वाला सेल लीजिए और एंटर नहीं Ctrl Enter प्रेस कीजिए, ये रहा। इस तरीके से इस ब्लैंक का हम बहुत बेहतरीन तरीके से यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा ब्लैंक्स Goto Special का ऑप्शन। उसके बाद ऑप्शन है करंट रीजन। ये करंट रीजन कोई खास नहीं है, ये आपका सेलेक्ट ऑल कंट्रोल ए जैसा है। आप अगर कंट्रोल ए भी प्रेस करेंगे, यहां कर्सर रखिए, कंट्रोल ए प्रेस कीजिए, तो जितना दूर टेबल एरिया था उसको सेलेक्ट कर लिया। उसी तरीके से मेरा कर्सर मान के चलते हैं यहां है और मैं यहां पे गया और मैंने सेलेक्ट किया करंट रीजन, तो सिर्फ किसको सेलेक्ट किया उसने, उस रीजन को जहां पे मेरा एक्टिव कर्सर रखा हुआ है। तो ये मैं कंट्रोल ए से भी कर सकता हूं या करंट रीजन, ठीक है, तो ज्यादा आसान, कंट्रोल ए में उतना मेहनत करके क्यों वहां जाऊं। अब हम लोग सीखना चाहेंगे करंट एरे, ये है ना ऑप्शन करंट एरे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहां मैं डेटा टेबल सिखा नहीं रहा हूं, यहां पे मैं करंट एरे सिलेक्शन सिखा रहा हूं। तो अगर आपको डेटा टेबल सीखना है तो आपको कहां जाना चाहिए, व्हाट इफ एनालिसिस प्लेलिस्ट है, उसके अंदर डेटा टेबल के वीडियोस रखे हुए हैं, one variable, two variable, multi variable data table, आप वहां से सीखिए। अब यहां पे मैं मान के चलते हैं डेटा टेबल बनाना चाहता हूं, तो मैंने क्या किया, इस एरिया को सेलेक्ट कर लिया, चूंकि फॉर्मूला यहां मैंने लगा रखा है। तो सिलेक्शन करने के बाद मैं जाऊंगा डेटा टैब में, what if analysis, data table पे गया और रो इनपुट सेल में, रो में कौन सा है, परसेंटेज है ना, यहां से मैंने परसेंटेज ले लिया। कॉलम इनपुट सेल में, कॉलम इनपुट सेल में क्या है, ये मंथ रखा हुआ है, यहां से मैंने मंथ ले लिया। ओके करेंगे तो ये वैल्यू बन के आ गया ना डेटा टेबल। अब ये जो डेटा टेबल बन के आया ये एक्चुअल में एरे है, ये देखिए ये सारे के सारे एक ही रेंज का वैल्यू है, देख लीजिए, है ना एरे। अब कर्सर यहां और चले जाइए Goto Special, यहां से अब अगर मैं करंट एरे सेलेक्ट करता हूं तो ये पूरा टेबल को सेलेक्ट कर लिया। ये है ग्रुप, मतलब ये है एरे की बात कर रहा है, जो करंट एरे है उसका सिलेक्शन है। अब बात ऑब्जेक्ट सिलेक्शन की, अगर मुझे ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है तो मुझे जाना होगा Goto Special, और देखिए इसका यूज, मैं ऑब्जेक्ट्स पे क्लिक कर रहा हूं और एंटर, ये ऑब्जेक्ट ही तो है सारे, देखिए एक साथ ऑब्जेक्ट का सिलेक्शन, डिलीट मारना चाहूंगा एक साथ डिलीट, और अब आप टैब प्रेस करके देखिए, ये देखिए एक एक करके मूव हो रहा है। ये single selection, shift tab press करेंगे तो इस तरीके से करेगा, ये देखिए right to left, shift tab या टैब प्रेस करेंगे तो लेफ्ट टू राइट, ठीक है। तो ये है हमारा ऑब्जेक्ट सिलेक्शन। अब बात रो डिफरेंस और कॉलम डिफरेंस की, सेलेक्ट कर लिया और हम चले जाते हैं एक बार Goto Special और यहां पे सेलेक्ट कीजिए रो डिफरेंस, ओके करके देखिए तो किसको सेलेक्ट किया, रो डिफरेंस, ये वाला सेल है ना, ये देख लीजिए 77 87, रो में डिफरेंस है ना, सारे वैल्यू कॉमन होंगे, कुछ सेल ऐसे हैं जो अनकॉमन हैं उसको सेलेक्ट करेगा रो वाइज ऐसे। उसी तरीके से कॉलम डिफरेंस, यहां पे देखिए ऐसे कॉलम वाइज वैल्यू देखिए यहां कॉमन है, जहां अनकॉमन होगा उस सेल को सेलेक्ट करेगा। यहां पे जाइए, यहां पे जाइए और कॉलम डिफरेंस की बात करें, ओके कीजिए, ये देखिए कॉलम डिफरेंस वो था, रो डिफरेंस ये है कॉलम डिफरेंस, वो सेल जिसमें डिफरेंस है, मतलब वैल्यू उससे कॉमन से अनकॉमन वैल्यू है, उसको सेलेक्ट करने के लिए रो डिफरेंस और कॉलम डिफरेंस। अब बात प्रेसिडेंट और डिपेंडेंट की। वैसे आप लोगों के लिए वीडियो ऑलरेडी आने वाला है ट्रेस प्रेसिडेंट, ट्रेस डिपेंडेंट और फॉर्मूला ऑडिटिंग के बेस पे, लेकिन मुझे अभी यहां बताना जरूरी पड़ गया है तो मैं छोटा सा उसका यूज बता देता हूं कि ट्रेस प्रेसिडेंट और ट्रेस डिपेंडेंट। यहां पे मैं मान के चलते कुछ वैल्यू लिख दिया। अब ये वैल्यू लिख देने के बाद मैं इन वैल्यू का सम कर रहा हूं, इक्वल टू जैसे ये ले लिया और रैंडम सम कहीं कहीं से कर दिया। ये देखिए मैंने कहीं कहीं से रैंडम सम किया है ना, ऐसे एंटर कर दिया और कर्सर यहां रखिए और ट्रेस प्रेसिडेंट, ये देखिए जो जो सेल इस सेल को अफेक्ट कर रहा होगा वो सारे सेल को हाईलाइट करेगा, ठीक है। उसी तरीके से डिपेंडेंट, इस सेल के ऊपर कौन सा सेल डिपेंडेंट है, इसको मैं बहुत डिटेल में डिस्क्राइब करूंगा, अभी वीडियो लेके बहुत जल्द आने वाला हूं। ये हम लोग जो फॉर्मूला टैब के थ्रू प्रेसिडेंट डिपेंडेंट सीखेंगे उसका एक दूसरा जरिया Goto Special भी है। जैसे कि कर्सर यहां और इसका अगर मैं प्रेसिडेंट चेक करना चाहूं तो कर्सर यहां रखा, Goto Special में गए और ट्रेस प्रेसिडेंट चेक कीजिए, ओके कीजिए तो कर दिया। ये इसकी डिपेंडेंसी है ना चारों, ये चारों सेल मिलके ही तो है ये सम। उसी तरीके से है ट्रेस डिपेंडेंट। अब मैं कर्सर यहां रख रखा हूं और मैं यहां गया, यहां से यूज कर रहा हूं ट्रेस डिपेंडेंट और ओके करके देखिए तो है ना, इसकी डिपेंडेंसी किस पे है, उस वाले सेल। तो इस तरीके से हम लोग चेक करते हैं प्रेसिडेंट और डिपेंडेंट कि मैं किस पे डिपेंडेंट हूं और मुझ पे कौन डिपेंडेंट। ये डिपेंडेंस में दो था ना ऑप्शन, डायरेक्ट ओनली और ऑल लेवल्स। तो डायरेक्ट ओनली का मतलब क्या, सीधा सीधा डिपेंडेंसी, इसका डिपेंडेंसी सीधा सीधा किस पे है, उस पे है। और अगर मैं ऑल लेवल्स की बात करूं तो एक छोटा सा और काम करते हैं, यहां पे भी एक वैल्यू डाल देते हैं, डाल दिया, और यहां पे मैं इक्वल टू मान के चलते हैं ये प्लस ये करता हूं आप, ठीक है। अब कर्सर मैं यहां रखता हूं और जाता हूं यहां डिपेंडेंट्स और यहां से पास करता हूं ऑल लेवल्स। ये देखिए है ना, ये भी डिपेंडेंट है और ये भी डिपेंडेंट है। तो जो मेन है ना मेन, उन मेन दोनों डिपेंडेंट है इन वैल्यूज पे, जो वैल्यू जिसकी वजह से वो सम होके आया है। एक ऑप्शन है लास्ट सेल, ये तो बड़ा आसान है, मान के चलते हैं मैंने कर्सर यहां पे गया और यहां पे मैंने कुछ भी लिख दिया, ठीक है, और मैं अपना कर्सर लेके चला जाता हूं ऊपर यहां पे, और अब मैं यूज करता हूं लास्ट सेल, तो कहां लेके चला जाएगा, सीधे मुझे वही लेके जाएगा उस सेल पे जो हमारा इस वर्कशीट के अंदर जो हमारा लास्ट सेल है, जहां पे टेक्स्ट आपने या नंबर आपने कुछ भी वैल्यू आपने लिख रखा है, वो आपका क्या कहलाएगा, लास्ट सेल। अब बात करते हैं बहुत ही काम का ऑप्शन Goto Special में से विजिबल सेल्स ओनली। तो विजिबल सेल्स बताने के लिए मैं एक काम करता हूं, पहले इसके बेस पे सब टोटल बना लेता हूं। इसका सब टोटल मैंने लिया और मान के चलते हैं at each change in item और इस पे लगा लिया। ये सब टोटल के भी वीडियोस आने हैं, बहुत जल्द आने हैं, ठीक है, इसलिए अभी मैं सब टोटल सिखा नहीं रहा हूं। आइटम्स मैंने ये लगा दिया, ये भी लगा दिया, और ये भी लगा के ओके कर दिया, यहाँ पे लगा दिया मैंने सब टोटल। अब अगर मैं इसको सेलेक्ट ऑल करता हूं, क्यों बता देता हूं। यहां पे अब तीन लेयर बन गया होगा डेटा का, पहला लेयर देख लीजिए, दूसरा लेयर और तीसरा लेयर। मैं अगर सेकेंड लेयर पे हूं तो यहां पे समरी रिपोर्ट है एक तरीके से। अब मेरा बॉस ने मुझसे समरी रिपोर्ट मांगा तो मैं इतना ही तो सेलेक्ट करके उनको दूंगा, तो इतना मैंने सेलेक्ट किया, मैंने कॉपी किया और एक नया सीट ओपन किया और इस नए सीट पे जाके मैंने पेस्ट करने की कोशिश की, नहीं हुआ पेस्ट। पता कौन सा रिपोर्ट उठा गया, डिटेल रिपोर्ट जो उसके अंदर भी है। क्या हमें इसकी जरूरत है?
हमें इसकी जरूरत नहीं है। ऐसे सिचुएशन में हमें जरूरत होगी विजिबल सेल्स ओनली की। कैसे, वो देखिए। अगर आपको सिर्फ इतना ही प्रिंट आउट निकालना है तो इसके अंदर डेटा है ना थर्ड लेवल, ये नहीं चाहिए हम लोगों को, हम लोगों को सिर्फ इतना डेटा चाहिए। तो सेलेक्ट किया आपने इस डेटा को और अब आप चले जाइए Goto Special में, यहां से लीजिए विजिबल सेल्स ओनली, ओके कर दीजिए। तो सिर्फ क्या सेलेक्ट हो रखा है, विजिबल सेल्स ओनली। ठीक है, अब कॉपी कीजिए तो देखिए सिर्फ उतना ही डेटा दिख रहा है जितने की जरूरत आपको है, और अब पेस्ट कीजिए तो उतना ही आएगा जितना डेटा आपको जरूरत है। एक यूज, दूसरा यूज और बता देता हूं। इसी सिलेक्शन का तरीका दूसरा बता देता हूं। सेलेक्ट कीजिए इतने दूर को और ऑल्ट के साथ सेमीकोलन, ऑल्ट के साथ सेमीकोलन, कंट्रोल सी, तब भी वही काम। अभी आपने control G go to special में जाके काम किया, वही काम आप ऑल्ट सेमीकोलन से विजुअल सेल्स ओनली को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी तरीके से बात करेंगे कंडीशनल फॉर्मेटिंग। अगर मैं यहां पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग को अप्लाई करूं तो सिर्फ वो सिलेक्ट एरिया करेगा जहां पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग फॉर्मूला के थ्रू आपने लगा रखा होगा। यहां देखिए किसको सेलेक्ट किया इसने, इस वाले एरिया को। क्यों? क्योंकि यहां पे आपने कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगा रखा है। देख लीजिए, यहां पे जाइए और मैनेज रूल में जाइए, यहां से देखिए लगा हुआ है ना, तो सिर्फ उसने किसको हाईलाइट किया, जहां पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगा रखा है। उसके बाद यहां पे जाइए और एक ऑप्शन है डेटा वैलिडेशन। तो डेटा वैलिडेशन में क्या करेंगे, मैं यहां पे अगर ऑल्ट डी एल प्रेस करूं और लिस्ट ले लेता हूं और यही ले लेता हूं नाम का लिस्ट। यहां मैंने डेटा वैलिडेशन बना दिया ना। अब कर्सर कहीं भी रखिए, यहां पे जाइए और यहां से सेलेक्ट कीजिए तो डेटा वैलिडेशन ऑल या सेम, तो ऑल के केस में किसको सेलेक्ट किया उसने, जहां पे जिस सेल पे डेटा वैलिडेशन लगा हुआ है वो ऑल सेल। ठीक है, इस तरीके से आप Goto Special में दो तीन चीजें बहुत काम की, जैसे ब्लैंक्स का बहुत जबरदस्त यूज करते हैं हम Goto Special में, ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं, एरे का बहुत अच्छा यूज करते हैं इस Goto Special के जरिए। तो उम्मीद है ये Goto Special का मैंने ए टू जेड सारे ऑप्शन आप लोगों को बताने की कोशिश की, उसके यूजेस को समझाने की कोशिश किया और आपको समझ में आया होगा और इसका आगे आप यूज भी करेंगे। इसी उम्मीद के साथ अब आपसे मिलता हूं बहुत जल्द इसी सीरीज में नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.